आपका एक बार फिर से स्वागत है साथियों हम लोगे परिवार और समाज की महिलाओं की इच्छा होती है कि उनका रंगोरा हो रंगोरा हो और वहाँ खुब चमके आकरसन का केंद्र बनने की बहुत लोगों में क्वाइश होती है और उसके लिए वो सबसे बड़ा इंक्रिडियंट मांते हैं उनका रंगोरा होना चाहिए यह सही नहीं है लेकिन यह बिल्कुल गलत भी नहीं है आकरसन का केंद्र आदमी चेहरे से ही बनता है आपकी भाषा तो आदमी बाद में सुनता है आपकी बाद में सुनता है लेकिन आज कल क्या है हिंदुस्तान में बुराई भी मैं आपे कहूंगा बुराई यह है कि आदमी आपको देख के आपके बारे में राय बना लेता है आपकी बास समझने को व्यक्तिनी तयार है तो हिंदुस्तान की इसी कमी को ये कमी तो नहीं दूर हो सकती लेकिन हम आप में कमी दूर करने का प्रयास अपने छोटे मुटी जानकारी के माध्यम से कर सकते हैं हम आपको ऐसा चुक नुसका सातिवाज रंगोरा करने का ड्रिंक बताएंगे घर में बनाने का जिससे आप एक हफ्ते के अंदर अपने रंग में फर्क पाने लगेंगे हो सकता है आपको हमारी बात सुनके भरोसा ना हो लेकिन यहाँ काम करके और इसको पी के आपको भरोसा हो जाएगा आप इसको एक महीना पीजिए मैं कहता हूँ एक हपते में आपको फाइदा मिलना शुरू हो जाएगा लेकिन आप इसको एक महिना पीजे और यहाँ जादूई जो यहाँ पे है ड्रिंक है यहाँ आपके बाडी को भी नरिश करेगा और आपके कलर कॉंपलेक्शन में एक हपते के अंदर फरक डालने लगे बेश है साथियों आपके सामने वहाँ जादूई नुस्खा जो अधूत तरीके से अचंबा कर देने वाले तरीके से आपको एक हफते में आराम देना शुरू कर देगा इस जादूई नुस्खे के लिए आपको जो एक हफते में रंग बोरा करना शुरू कर दे उसके हम आपको बताएंगे आगे, तो एक काश के गिलास में आपको पानी लेना है, थोड़ी सी उसमें एक चम्मच सौफ डाल देनी है, अच्छे से साफ करके एक चम्मच आप सौफ डाल दीजिए, उसके बाद आप उसमें दो इलाइची डाल दीजिए, हरी इलाइची, छोटी व तो आप उपन में रख दीजिए वह आपको सुखा पुदीना ले लेना है, दो लॉंग ले लेनी है, उसमें डाल देनी है और आपको चार्चे काली किश्मिश डाल देनी है लिस्ट बहुत लंबी नहीं है साथियों क्योंकि यहाँ समान आपके घर में रहता है, मैं फिर आपको एक बार रिपीट करूँ, आपको एक ग्लास कांच के ग्लास में पानी लेना है, पानी में आपको सबसे पहले सौंप डाल देनी है, एक चम्मच, उसके बाद आपको दो is a einem लिकीमी में लेहिं, बाद दीना जसku के बाद 1 तीसे नामबर पर आपको अपको फॉखा पुदिना डाल देना है, चौथा आपको क्लोट, या लॉंग दो पानी में डाल देनी है औह पांच वा, अगर हो सके तो काली कुष्मिश आपको चार्चे ढाल देनी है इस गिलास को जो कांश का गिलास है इसको आपको कपड़े से कवर करते ना है पोरस जो सफेद कपड़ा जाली वाला कपड़ा होना चाहिए उससे आप इसको बांद के एक रात भर डारेक्ट चन्रमा की रोशनी में रख दीजे, मून की लाइट में रख दीजे, इसका भी साथ यह बहुत बढ़ा लॉजिक है, मून जो है वो आपका शुक्र ग्रह, खुबसूर्ती के ग्रहका सुचप होता है, आपको आभा प्रोवाइट करता है, आपको चमक दीजे, और सुभा आप इस पानी को झान के, यहाँ पानी सुभा खाली पेट आप पी लीजे, ऐसा प्रोशेस आपको रोज करना होगा, इसको आप दस दिन तक करिए, लगा तान, यकीन मानिए आपके चेहरे पे चमक आने लगेगी, आपका रंग गोरा होने लगेगा, आ एक महीने के अंदर निश्चित आराब मिलेगा, जिन भाई बैनों के थोड़ा सा रंग में ज्यादा मिलानिन पिग्मेंट साधा जमा है, हो सकता है, उनको थोड़ा वक्त लगे, तो मैं सला दूँगा आप एक महीने इसको करिए, आप देखेंगे कि आपका चेरा चमकने लगा, आपका चेरे में एक आभा आ गई, इसको आप करिए साथियों, हमको कमेंट पोर्शन में लिखके बताइए, आपको इससे लाब मिला कि नहीं मिला, और आपके मन में कोई क्वरी हो, तो हमें आप वाट्साइप कर सकते हैं, कोशिश करिएगा इसी वीडियो की अगर अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा अपनी चैनल को हमें सब्सक्राइब हो के लिएगा, और बेल आईकन को क्लिक करके, सबसे पहले सबसे नेया वीडियो फाब करते रहिएगा, दॉक्टर उमंखना होमेोपेथी क्लीनिक, म किसी पुरानी किताब से में इस तरह का कोई नुस्खा मिलता है तो मैं कोशिश करता हूँ आपके सामने लाओं क्योंकि मैं lower middle class विखती हूँ तो मैं कोशिश करता हूँ वही चीज लाओं जो सामाने आदमी कर सके कि मेरा यह चैनल समाने लोगों के लिए है बड़े लोग बड़े लोगों को तो बड़े बड़े जगहां पर जाते हैं लेकिन यह निश्चित रूप से लागकारी है आप इसको करिए और हम कामना करते हैं कि आप चमकें और आकर्सन का गेंडर बने रहें अगर आपकी ही ख् कि अलती देर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि अलती रहें हैं कि ख्वक्त बड़े जवाद झाल झाल